नमस्कार, आज हम 5 अगस्त 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो के लास्ट में हम एक क्विज़ करते हैं, आप भी उसे अटेम्प्ट कीजिए। आज का फर्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने विश्व स्तरीय थेनजॉल गोल्फ रिजॉर्ट का उद्घाटन किया है, यह कहाँ पर स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मिजोरम। ये आप मैप में देख सकते हो, ये मिजोरम है। Union minister of state for culture and tourism Shri Prahlad Singh Patel, जिन्होंने वर्चुअली इनॉग्रेट किया है थेनजॉल गोल्फ रिजॉर्ट प्रोजेक्ट को, जो कि इम्प्लीमेंट किया गया है under the Swadesh Darshan scheme. ठीक है, आइए हम थोड़ा सा स्वदेश दर्शन स्कीम के बारे में जानते हैं। स्वदेश दर्शन स्कीम यह वर्ष 2014-15 में लॉन्च की गई थी और यह नोडल एजेंसी इसकी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है। मार्च 2020 तक इसकी योजना का पूरा जो टाइम पीरियड है। देश में थीम आधारित पर्यटन सर्किटों के एकीकृत विकास के लिए यह योजना है और यह 100% सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। आइए कुछ रिवीजन करते हैं मिजोरम के बारे में। मिजोरम गवर्नमेंट ने स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री स्टेटस दिया हुआ है। मिजोरम फेस्ट मिजोरम के अंतर्गत एक फेस्टिवल मनाया जाता है जिसका नाम है चपाचुर कुट फेस्टिवल। अगला क्वेश्चन, मिजोरम के अंतर्गत ही अंदर ही एक Zoram mega food park inaugurate किया गया है। अगला क्वेश्चन, यूनियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया एक ग्रीन ईजी प्रोजेक्ट मिजोरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा मंत्रालय माइक गवर्नमेंट के साथ मिलकर आत्मनिर्भर भारत स्वतंत्र भारत पर एक क्विज प्रतियोगिता का आयोजन कर रहा है? इसका सही आंसर है option D, ministry of defence in collaboration with my government is conducting quiz competition on Atmanirbhar Bharat Swatantra Bharat. ठीक है, आत्मनिर्भर भारत और स्वतंत्र भारत जो कि एक ऑनलाइन क्विज कंपटीशन है, यह कंडक्ट किया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा और इसी के साथ सहयोग कर रही है <clears throat> my government. इस कंपटीशन में यह होगा कि जो यूथ है और जो मासेस है उनके अंतर्गत जो पैट्रियोटिक फीलिंग्स को क्रिएट करना, मतलब जो पैट्रियोटिक फीलिंग्स है उनको जागरूक करना लोगों के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संगठन ने राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर थर्मल स्क्रीनिंग के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ सहयोग किया है? इसका सही आंसर है option C, UNICEF has collaboration with Union Ministry of Health and Asian Development Bank for thermal screening at Rajiv Gandhi International Airport.
ठीक है, इन सबने सहयोग किया है और इसके लिए जो पैसा दिया जा रहा है वह यूनिसेफ के द्वारा दिया जा रहा है। इससे क्या होगा, जो पैसेंजर्स होंगे स्टेशन पर उनकी स्क्रीनिंग करने में यह मदद यह मदद करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व खबरों में है, यह किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यह राजस्थान में स्थित है। ये आप मैप में देख सकते हैं मुकुंदरा टाइगर हिल्स, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये राजस्थान के जो टाइगर रिजर्व्स हैं सरिस्का, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स। अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यहाँ पर एक टाइग्रेस एम टी टू वह ख़त्म हो गई, पासिस अवे, इसलिए यह न्यूज़ में है। आइए अब हम मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व के बारे में जानते हैं। इसकी जो लोकेशन है वह कोटा राजस्थान के पास है। यह जो पार्क है वह सिचुएटेड है एक वैली में, ठीक है। इसके दोनों तरफ जो है वो माउंटेन्स की रेंजेस हैं, जैसे कि मुकुंदरा और गारगोला दो माउंटेन की पैरेलल्स इसके हैं। यहाँ से चार रिवर्स निकलती हैं, रामजान, अहू, काली और चंबल। यह चंबल रिवर के ईस्टर्न बैंक पर लोकेटेड है। यह उन्नीस सौ पचानवे में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था, जबकि 2004 में इसे नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था और 2013 में इसे टाइगर रिजर्व नोटिफाई किया गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत। और यह मतलब राजस्थान के अंतर्गत तीन टाइगर रिजर्व हैं, सरिस्का, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व। अब हम कुछ राजस्थान के बारे में रिवीजन करते हैं, ठीक है। एनवायरनमेंट रिलेटेड जो क्राइम्स हुए हैं वह सबसे ज़्यादा राजस्थान में हुए, यह कैग की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डेटा है। ओम बिरला जो कि लोकसभा के स्पीकर है, उन्होंने लॉन्च किया सुपोषित माँ अभियान कोटा में। अगला क्वेश्चन, राजस्थान ने लॉन्च किया एक स्माइल, ठीक है। ये जो प्रोग्राम है इसमें लॉकडाउन के टाइम पे भी लोग अपनी जो लर्निंग की जो आदत है उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। राज कौशल पोर्टल और ऑनलाइन श्रमिक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज पोर्टल यह राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया। अगला क्वेश्चन, किस संस्थान ने ऑक्स एक्स वाई नामक एक कोविड नाइन्टीन निगरानी उपकरण विकसित किया है? इसका सही आंसर है option A, I I T Madras has developed a COVID nineteen monitoring device जिसका नाम है ओ एक्स वाई टू। ठीक है, अब हम देख लेते हैं यह डिवाइस क्या करेगी। यह डिवाइस जो है वह किसी भी पर्सन की heart rate, temperature, oxygen saturation and respiration rate को काउंट करेगी और ये बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी मेजरमेंट की। और जो भी डेटा होगा वह इस डिवाइस का मोबाइल ऐप पर आ जाएगा और अगर कोई प्रॉब्लम सीरियस होती है तो उस डेटा को हम डॉक्टर के साथ भी शेयर कर सकते हैं आगे की फर्दर प्रोसेसिंग के लिए। यह जो डिवाइस है इसे रीयूज्ड और रिसाइकिल भी किया जा सकता है और यह मार्केट में भी अवेलेबल है।
कुछ रिवीजन करते हैं आईआईटी मद्रास के बारे में। आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया था एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर्ड ड्रोन जो कि टैकल करेगा जो रॉक ड्रोन्स होते हैं उनसे। आईआईटी मद्रास के द्वारा उड़ीसा की जो चिल्का लेक है उसके अंदर इरावड़ी डॉल्फिन पॉपुलेशन को ट्रिपल करना है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने महात्मा गांधी के चित्र वाला सिक्का जारी किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यूनाइटेड किंगडम। ये आप मैप में देख सकते हैं, ये है यूके जहाँ से प्राइम मेरिडियन पास होता है। ठीक है, यूके की गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है मिंट करना a coin remembering Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi जिन्हें फादर ऑफ द नेशन के नाम से जाना जाता है और इनका जो बर्थ मतलब जो इनका बर्थडे था वह सेकेंड अक्टूबर को मनाया जाता था और इसी दिन को international day of non violence के रूप में भी जाना जाता है, जाना जाता है और मनाया जाता है मतलब। क्वेश्चन नंबर अगला, किस मंत्रालय ने जन शिकायतों के प्रभावी निपटारे के लिए आईआईटी कानपुर और एआरपीजी डिपार्टमेंट के साथ त्रिपक्षीय एएमयू पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका सही आंसर है option D ministry of defence. एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है IIT Kanpur, IIT Kanpur, ministry of defence और department of administrative reforms and public grievance के बीच में। ये क्या करेंगे, जितनी भी पब्लिक की शिकायत है उनका सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अंतर्गत इसमें क्या होगा, जो C P G R A M ये एक पोर्टल है जहाँ पर कोई भी पब्लिक अपनी जो शिकायत है वह दर्ज कर सकता है इस पोर्टल पर, और जो इसका कस्टोडियन है वह है डिपार्टमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स। ये क्या करेंगे, यहाँ से जो भी शिकायतें होंगी उनको इकट्ठा करके आईआईटी कानपुर को देंगे और आईआईटी कानपुर क्या करेगा कि ये जितनी भी ग्रीवेंसेस हैं, जितनी भी शिकायतें हैं पब्लिक की, उन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, मशीन लर्निंग और statics के द्वारा उनको एनालाइज किया जाएगा और फिर उसके द्वारा उसके अकॉर्डिंग उन्हें सॉल्यूशन प्रोवाइड किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन, कौन सा राज्य इंदिरा रसोई योजना शुरू करेगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत, जिन्होंने अभी अपने ऑफिशियल्स को बोला है कि आप इंदिरा रसोई योजना स्टार्ट करो। यह योजना 20 अगस्त 2020 से स्टार्ट होगी। इसमें क्या होगा, जितने भी पुअर पीपल हैं उनको आठ रुपये पर प्लेट में न्यूट्रिशन फूड प्रोवाइड किया जाएगा और उनका जो लोगो है, मतलब यह काम का, वह यह है कि नो हंगर नो स्लीप। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने स्वच्छ भारत क्रांति पुस्तक लॉन्च की है? इसका सही आंसर है both A and B, Shri Gajendra Singh Shekhawat और श्रीमती स्मृति ईरानी दोनों ने ही लॉन्च किया है book the Swachh Bharat revolution या फिर स्वच्छ भारत क्रांति।
आइए इसके बारे में जानते हैं। यह पहले हम देख लेते हैं श्री गजेंद्र सिंह शेखावत, जिन्हें यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, मतलब ये मिनिस्टर हैं जल शक्ति के, और श्रीमती स्मृति ईरानी जो कि minister of textile and women and child development है, इन्होंने इन दोनों के द्वारा लॉन्च की गई है इस बुक स्वच्छ भारत क्रांति। इसमें क्या होगा, इसमें जो स्वच्छ भारत मिशन है उसके बारे में पूरी जो जर्नी है वह बताई गई बताई गई है, वो भी पैंतीस एस मतलब जो निबंध होते हैं उसके जरिए। जो निबंध है वह उनके जो topics हैं वह यह है political leadership, public financing, partnership and people's participation. जो ऐसे हैं वह चार कैटेगरीज में डिवाइड किए गए हैं, वह ये है। और यहाँ पे जो मेन ये याद रखिएगा, ये स्वच्छ भारत मिशन की जो जर्नी है उसके बारे में सारा डिस्कशन इसके अंतर्गत है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता जॉन ह्यूम का निधन हो गया है, वह कौन थे? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जो जॉन ह्यूम जिन्हें नोबेल पीस प्राइज मिला था वह पॉलिटिशियन थे और अभी वह उनका निधन हो गया है। ये आप मैप में देख सकते हैं, सॉरी इन्हें आप देख सकते हैं, यह इमेज है पॉलिटिशियन जॉन ह्यूम जिन्हें नोबेल पीस प्राइज मिला था। एक्चुअली इन्होंने जो नॉर्दर्न आयरलैंड के जो नेटिव्स हैं, मतलब जो नेटिव नॉर्दर्न आयरलैंड है, वहाँ पर वायलेशन को कम करने के लिए इन्होंने काम किया था। यह Democratic and Labour Party, Social Democratic and Labour Party के मॉडरेट नेता थे, Catholic leader of the moderate Social Democratic of Labour Party. ठीक है, अब हम कुछ रिवीजन आंसर्स बताते हैं जो मैंने आपसे कल पूछे थे, उनके मैं आज आंसर देती हूँ। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश की एकमात्र नदी है जिसके लिए भारत सरकार द्वारा ई प्रवाह तय किया गया है? इसका सही आंसर है option A, Ganga river is the only river in the country for which environmental flow has been fixed by the government of India. और अब हम तीन अगस्त के जो रिवीजन आंसर्स है वो मैं बताती हूँ। पहला क्वेश्चन, बायदो नेविगेशन सैटेलाइट जो कि समाचारों में है, क्या यह जर्मनी से रिलेटेड है? यह गलत है क्योंकि यह जर्मनी से रिलेटेड नहीं है, यह चाइना की नेविगेशनल जो सैटेलाइट थी वह है। अगला question, UAE has become the first country in Arab world to produce nuclear energy. ये ठीक है कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो है वह पहली कंट्री है अरब वर्ल्ड की जो न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस कर रही है। अगला क्वेश्चन, गुजरात ने इनॉग्रेट किया है भारत एयर फाइबर सर्विस। ये गलत है क्योंकि यह महाराष्ट्र ने इनॉग्रेट किया है भारत एयर फाइबर सर्विस। अगला question, Aadi Perukku festival is celebrated in Karnataka. ये भी गलत है क्योंकि यह तमिलनाडु में मनाया जाता है यह फेस्टिवल।
और इसी के और इसी के साथ अब मैं आपको और क्वेश्चंस देती हूँ आज के लिए। आप इसके आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने भारत को हमीर मिसाइलों की आपूर्ति करने पर सहमति व्यक्त की है? Recently which country has agreed to supply Hamir missile to India. और अब 4 अगस्त के रिवीजन क्वेश्चन आपके लिए, इन्हें आप ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगर आपको लगता है इसके इसका आंसर फॉल्स है तो आप सही आंसर भी दीजिए, इससे आपका ही फ़ायदा होगा, क्योंकि आप एक बार आपको एक बार आपने सुना और फिर उसके बाद आपने खुद इसको किया तो आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो परमानेंटली आपको याद भी रह जाएंगे। पहला क्वेश्चन, चंडीगढ़ ने लॉन्च किया है e Gyan Mitra mobile app for online education. Next question, Andhra Pradesh ने लॉन्च किया है ई रक्षा बंधन ऑनलाइन ट्रेनिंग। अगला क्वेश्चन, मंडारिन एक क्या एक फ्रेश वाटर फिश है? अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड बैंक ने प्रोवाइड कर रहा है 70% फंड महाराष्ट्र गवर्नमेंट को ताकि Maharashtra agri business network project बनाया जा सके। और आप सभी इसके आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और थैंक यू फॉर वॉचिंग।